हाय बच्चों, कैसे आप लोग? चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। हम आपको पढ़ा रहे हैं orthographic projection. Orthographic projection यानी कि लंबकोणीय प्रक्षेप, ठीक है। लंबकोणीय प्रक्षेप में हम आपको मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक इसका पढ़ाएंगे। वीडियो को पूरी तरीके से देखिएगा बिल्कुल ध्यान के साथ। हम आपको पढ़ाएंगे चतुर्थांश, four quadrant, ठीक है। चतुर्थांश पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है आपका कि आपका वीपी कहाँ पर जाएगा, एचपी कहाँ पर रहेगा आपका, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहीं से निकल के आएगी। First angle projection में एचपी वीपी कहाँ क्या किस कंडीशन में होता है, third angle projection में एचपी वीपी की कंडीशन क्या रहती है, ऐसे ही सेकंड और फोर्थ में एचपी वीपी की कंडीशन क्या रहती है, और फर्स्ट और थर्ड में ड्राइंग क्यों बनती है और आपकी सेकंड और फोर्थ में ड्राइंग क्यों नहीं बनती। तो ये सारी चीज़ें यहीं से ही निकल कर आएगी, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर बात करते हैं। देखो मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है यहाँ पर quadrant का, चतुर्थांश का एक डायग्राम बनाया, आपको आपने आप पढ़ा है अभी तक चतुर्थांश, ठीक है। तो आप यहाँ पर थोड़ा और मॉडिफाई करके यहाँ पर पढ़ेंगे चतुर्थांश को, ठीक है। आप वहां पर सिर्फ first angle, third angle, fourth angle यही पढ़े थे। यहाँ पर आप इसके साथ में आगे क्या पढ़ेंगे, इसके साथ में आपके हॉरिजॉन्टल प्लेन और वर्टिकल प्लेन भी पढ़ेंगे। अब देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ये तल हमारा कैसा है, क्षैतिज तल है, हॉरिजॉन्टल तल है। तो ये मेरा होगा प्लेन एचपी प्लेन, ठीक है। एचपी का मतलब होगा horizontal plane, horizontal horizontal plane यानी कि क्षैतिज तल, यानी कि क्षैतिज तल। ये क्षैतिज तल है तो इधर भी एचपी है आपका, ये पूरा क्या है, एचपी है, ये पूरा क्या है, वीपी है, ये क्या है आपका वीपी। वीपी मतलब वर्टिकल प्लेन, वीपी मतलब वर्टिकल प्लेन यानी कि ऊर्ध्वाधर तल, ऊर्ध्वाधर तल, ठीक है। तो ये वीपी है, ये भी वीपी है। अब यहां पर देखो एक लाइन मैंने ऐसे ड्रॉ कर रखी है, ये होती है संदर्भ रेखा, रेफरेंस लाइन। ये क्या होती है, रेफरेंस लाइन, संदर्भ रेखा। इसको हम क्या बोलते हैं, संदर्भ रेखा। यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं ना। चतुर्थांश में ये आपका जो तल होता है ये क्षैतिज तल होता है, जिसको हम हॉरिजॉन्टल प्लेन क्षैतिज तल बोलते हैं। ये वर्टिकल प्लेन होता है जिसको हम शॉर्ट में वीपी बोलते हैं, वर्टिकल प्लेन यानी कि ऊर्ध्वाधर तल। शॉर्ट में वर्टिकल प्लेन को वीपी बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल प्लेन को एचपी बोलते हैं। ये कंफ्यूजन दूर। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये आपका होता है फर्स्ट quadrant यानी कि प्रथम चतुर्थांश। ये होता है आपका फर्स्ट quadrant यानी कि प्रथम चतुर्थांश, ठीक। इसको हम first angle projection भी बोलते हैं, या हम बोल सकते हैं first angle projection. समझते रहना ध्यान से। ये फर्स्ट quadrant है, प्रथम चतुर्थांश इसको बोलते हैं या first angle projection भी बोलते हैं। ये आपका इधर आइए, ये होता है आपका सेकंड quadrant, ये होता है आपका सेकंड quadrant, short में लिख रहा हूं मैं, या आप बोल सकते हो इसको second angle projection, second angle, मैं तो सेकंड एंगल ही लिख देता हूं, सेकंड एंगल projection बोल सकते हैं। क्लियर। ये होता है आपका third angle projection, यानी कि थर्ड quadrant, यानी कि थर्ड चतुर्थांश, थर्ड तृतीय चतुर्थांश, या इसको हम बोल सकते हैं third angle projection, third angle projection. Clear बात है। ऐसे ही ये होता है आपका फोर्थ quadrant, यानी कि चौथा चतुर्थांश, ठीक, चौथा चतुर्थांश, या इसको हम बोल सकते हैं fourth angle projection, fourth angle projection. आगे मैं छोड़ रहा हूं, यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं ना। अब देखो ये आपका first angle projection होता है, ये सेकंड एंगल projection होता है, ये third angle projection होता है, ये फोर्थ एंगल projection होता है। अब हम बात करते हैं थोड़ा आगे, first angle projection में, first angle projection में एचपी की क्या स्थिति रहती है और वीपी की क्या स्थिति रहती है। हम आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं यहाँ पर first angle projection में, किसमें, फर्स्ट चतुर्थांश या first angle projection में, फर्स्ट quadrant, या मैं बोल सकता हूँ first angle projection, first angle projection, first angle projection बोल दो या फर्स्ट quadrant बोल दो। तो इसमें हमें बतानी है वीपी और एचपी की स्थिति क्या रहेगी, किसके, संदर्भ रेखा के, संदर्भ रेखा के अकॉर्डिंग। देखो अब मैं इसका ये डायग्राम ले लेता हूं, मैं इसका ये डायग्राम ले लेता हूं, इधर से इसको रफ कर दो, इधर से इसको रफ कर दो, तो ये बच जाता है। ये बच गया मेरे पास ऐसे, ये मेरे पास, मैं इसको ले लूँ तो मेरे पास कैसा आएगा, ये पोर्शन ऐसा आएगा, ये पोर्शन मेरे पास ऐसा आएगा। ये है मेरा फर्स्ट quadrant, ये मेरा फर्स्ट quadrant है। अगर मैं इस, इस पोर्शन को लूंगा तो ये मेरा फर्स्ट quadrant है। फर्स्ट quadrant में ये मेरा प्लेन कौन सा है, एचपी, ये मेरा प्लेन कौन सा है, वीपी। ठीक, अब यहाँ पर आपको एक रूल मैं बता देता हूँ, रूल को ध्यान से समझना। रूल, रूल हमारा क्या कहता है कि वर्टिकल प्लेन हमेशा फिक्स रहेगा। वर्टिकल प्लेन, वर्टिकल प्लेन हमेशा क्या रहेगा, फिक्स रहेगा। वर्टिकल प्लेन जिस, जिस स्थिति में है वो उसी स्थिति में रहेगा, वहां से उसको कोई हिला नहीं सकता है। तो वर्टिकल प्लेन ऊपर है तो ऊपर ही रहेगा। ये आपकी क्या है, रेफरेंस लाइन, आर एल लिख दूं मैं इसको, ये आपकी रेफरेंस लाइन है, संदर्भ रेखा। तो संदर्भ रेखा के ऊपर वर्टिकल प्लेन है तो वर्टिकल प्लेन फिक्स रहेगा, इसको कोई हिला नहीं सकता, ये फिक्स हो गया, जहां पर है वहीं पर ही रहेगा। तो संदर्भ रेखा के ऊपर क्या है, वर्टिकल प्लेन। अब हॉरिजॉन्टल प्लेन इधर है, हॉरिजॉन्टल प्लेन इधर है, बट क्या होता है, horizontal plane 90 degree, 90 degree clockwise rotate करता है, क्लॉकवाइज रोटेट करता है, क्लॉकवाइज रोटेट करता है। जब ये 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करेगा तो कहाँ आ जाएगी आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन, कहाँ जाएगा? हॉरिजॉन्टल प्लेन आपका यहाँ पर आ जाएगा एचपी। एचपी कहाँ आया? यहाँ पर आया। अब मैं इसको इस स्थिति से, इस स्थिति से 90 डिग्री रोटेट किया, ये इस स्थिति से 90 डिग्री रोटेट किया ये, और मैं इसको क्या कर दूं, रफ, ये यहाँ से रफ कर दूं, इसको यहाँ पर रफ कर दूं, ठीक, ये मैंने यहाँ पर रफ किया और ये आपकी एक क्या हो गई, संदर्भ रेखा हो गई, ये हो गई आपकी रेफरेंस लाइन, ये आपकी रेफरेंस लाइन होगी। अब आप बता सकते हो, अब आप बता सकते हो third angle projection, sorry first angle, अब आप बता सकते हो कि फर्स्ट quadrant या first angle projection में वीपी ऊपर है रेफरेंस लाइन के और एचपी नीचे है रेफरेंस लाइन के। वर्टी ऊर्ध्वाधर तल ऊपर रहेगा रेफरेंस लाइन के, क्षैतिज तल नीचे रहेगा रेफरेंस लाइन के, यानी कि संदर्भ रेखा के। तो यहाँ पर सूत्र क्या बन जाता है, सूत्र बन जाता है वीपी अपॉन एचपी। कैसे बना? वीपी तो ऊपर ऑलरेडी है ही है, एचपी रोटेट होगा 90 डिग्री, एचपी क्या हुआ 90 डिग्री रोटेट होगा। जब ये 90 डिग्री रोटेट होगा तो नीचे आएगा, तो एचपी नीचे आना ही आना है, एचपी नीचे आना ही आना है, तो ध्यान रखना है first angle projection में वीपी ऊपर रहता है, एचपी नीचे रहता है। अब हम देखते हैं third angle projection में, third angle projection में वीपी नीचे है, वीपी नीचे है तो वीपी फिक्स रहेगा, तो कंडीशन किसकी चेंज होगी, एचपी की। तो एचपी जब 90 डिग्री जाएगा तो कहां चलेगा, ऊपर रेफरेंस लाइन के। कैसी स्थिति बनेगी चलिए देख लेते हैं। हम यहां पर बात करते हैं third angle projection की, third angle projection या third angle quadrant की, ठीक है, या थर्ड quadrant की। अब इसकी स्थिति कैसी होती है, इसकी स्थिति हमारी कैसी है, यहां पर देखिए, ये आपका थर्ड एंगल है, ये आपका क्या है, थर्ड quadrant है या third angle projection है। थर्ड quadrant में ये क्या है, नीचे क्या है आपका वर्टिकल प्लेन, वर्टिकल प्लेन, और यहां पर क्या आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन। अब आपको पता है थर्ड quadrant हो या फर्स्ट quadrant हो या सेकंड या फोर्थ कोई सा भी quadrant हो, वीपी जहां पर है वो वहीं पर ही रहेगा। वीपी अब नीचे है, वीपी नीचे है इस रेफरेंस लाइन के, वीपी नीचे है इस रेफरेंस लाइन के, तो ये नीचे ही रहेगा। अब चेंज स्थिति किसकी होगी, एचपी की स्थिति चेंज होगी, क्योंकि एचपी क्या करता है 90 डिग्री रोटेट करेगा, और 90 डिग्री रोटेट कर कर कहाँ चले जाएगा, 90 डिग्री रोटेट कर कर ये यहाँ पर चले जाएगा। 90 डिग्री रोटेट करके एचपी कहाँ गया, ऊपर, किसके, इस रेफरेंस लाइन के, और वीपी कहाँ रह गया, नीचे। वीपी कहाँ रह गया, नीचे, क्योंकि वीपी नीचे है तो नीचे ही रहेगा, ठीक। तो कंडीशन अब हमारी बन जाती है, मैं इन दोनों को कर देता हूँ रफ। कंडीशन हमारी क्या बन जाती है, हमारी कंडीशन बनती है फर्स्ट की तो ये बन गई। अब हम देख लेते हैं third angle, third, third quadrant या third angle projection की, थर्ड quadrant या third angle projection की, third angle projection की, third angle projection.
क्या स्थिति बनेगी, क्या स्थिति बन रही है, वीपी रेफरेंस लाइन के नीचे है, वीपी रेफरेंस लाइन के नीचे है तो नीचे ही रहेगा। चेंज को, कौन सा होगा, एचपी, तो एचपी गया रेफरेंस लाइन के ऊपर, तो सूत्र बना एचपी अपॉन वीपी, और इसका उल्टा क्या होता है, first angle projection VP upon HP. ध्यान देना आपको क्या है, अगर आपको first angle projection पूछा जाए तो आपको स्थिति पता होनी चाहिए। ध्यान देना first angle projection में वीपी ऊपर है तो एचपी कहाँ जाएगा, नीचे, एचपी कहाँ जाएगा, नीचे। सेम स्थिति ऐसी चेंज होती है। थर्ड quadrant में वीपी, वीपी नीचे है, वीपी नीचे है तो चेंज क्या होगा, एचपी कहाँ चले जाएगा, ऊपर। वही हमने किया है। third angle projection में वीपी नीचे है तो ऊपर क्या चले जाएगा, एचपी। अब फर्स्ट quadrant में वीपी ऊपर है तो एचपी कहाँ चले जाएगा, नीचे। तो ये स्थिति थी हमारी first angle projection की और third angle projection की। अब हम बात करते हैं इनमें हमारी ड्राइंग बनती है। जो भी हम ड्राइंग बनाएंगे, जो भी हम ड्राइंग बनाएंगे फर्स्ट और थर्ड में बनाएंगे, जो भी हम ड्राइंग बनाएंगे फर्स्ट और थर्ड में बनाएंगे। अब हम बात करते हैं यहाँ पर सेकंड और फोर, सेकंड और फोर्थ में ड्राइंग क्यों नहीं बनती, सेकंड और फोर्थ में ड्राइंग क्यों नहीं बनती। अब देखिए सेकंड की बात कर लूं मैं तो सब इससे ही समझ जाएंगे आप। सेकंड quadrant, quadrant, ठीक है, या मैं बोल सकता हूं, या मैं बोल सकता हूं second angle projection, second angle projection. अब देखो सेकंड एंगल projection या फोर्थ एंगल projection में ड्राइंग नहीं क्यों नहीं बनती। सेकंड एंगल का डायग्राम ले लो, वीपी और एचपी, वीपी और एचपी, तो डायग्राम मेरे पास क्या आया, मेरे पास डायग्राम यहां पर ये आया निकल के, मेरे पास डायग्राम ऐसा आया ना निकल के, मेरे पास डायग्राम ये आया निकल के, ये मेरे पास क्या है वीपी और ये मेरे पास क्या है एचपी, ये मेरे पास वीपी और ये मेरे पास एचपी। वीपी तो फिक्स रहेगा, ऊपर है तो ऊपर ही रहेगा, बट ये क्या होगा, ये एचपी भी रोटेट करेगा, एचपी रोटेट करेगा और कहां जाएगा, क्लॉकवाइज रोटेट करता है भाई, क्लॉकवाइज रोटेट करता है तो एचपी भी, एचपी भी इसी पर चले जाएगा, इसी पर ओवरलैप कर जाएगा, एचपी भी इसी पर क्या कर जाएगा, ओवरलैप। ये एचपी भी क्या कर गया, ओवरलैप कर गया, एचपी भी ऊपर गया। तो इस स्थिति में क्या होता है कि ना तो आपको टॉप व्यू का पता लगने का और ना ही आपको एलिवेशन का पता लगने का, क्योंकि एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर जाएंगे तो ड्राइंग कैसे दिखाओगे कि कौन सी ड्राइंग कौन सा पार्ट कौन सा है। तो इसलिए हम सेकंड और फोर्थ में ड्राइंग नहीं बनना, बनाते, क्योंकि इसमें भी ये ओवरलैप कर जाएगा। ठीक, तो अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर थोड़ी चीजें समझते हैं जो मैं आपको समझाना चाहूंगा। ठीक है, कि जो आपको पता होना चाहिए और उसी के अकॉर्डिंग हम जो आपको कल क्वेश्चन कराएंगे, हम जो किसी कोई भी एक ब्लॉक लेंगे उसका क्वेश्चन कराएंगे तो वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आए। देखो मैं फर्स्ट, फर्स्ट quadrant की बात करता हूं, यहाँ पर फर्स्ट quadrant की मैं बात करता हूं तो फर्स्ट quadrant का हमारा जो डायग्राम होगा कुछ ऐसा होगा, कुछ ऐसा हमारा फर्स्ट quadrant का डायग्राम होगा। अब देखो फर्स्ट quadrant में ये मेरे पास क्या है, एचपी, ये मेरे पास क्या है, वीपी। आपको पता है वीपी ऊपर है तो एचपी कहाँ जाएगा, नीचे चले जाएगा, क्योंकि एचपी 90 डिग्री क्लॉकवाइज रोटेट करता है। यहाँ तक समझ में आया। अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, हम बढ़ते हैं। मैं यहाँ पर एक ब्लॉक बनाता हूँ, मैं यहाँ पर एक ब्लॉक ऐसा बनाया, एक ब्लॉक मैंने ऐसा यहाँ पर बनाया, ठीक है, एक ब्लॉक मैंने ऐसा बनाया, यानी कि ये ब्लॉक मैंने इसमें रख दिया फर्स्ट quadrant में, first angle projection में। अब मैं इसको देख रहा हूं इधर से, फ्रंट से, फ्रंट से मैं इसको देख रहा हूं। कहां से देख रहा हूं, फ्रंट, यानी कि सम्मुख से देख रहा हूं। एक बार तो मैं यहां से देख रहा हूं और मैं एक बार देख रहा हूं टॉप से। इसको कहां से देख रहा हूं, टॉप, टॉप से यानी कि शीर्ष से देख रहा हूं, ठीक है। और देखो जब मैं इसको फ्रंट से देखूंगा तो मुझे क्या पोर्शन दिखाई देगा, इसका ये पोर्शन दिखाई देगा। फ्रंट से देखने पर मुझका, मुझे सिर्फ इसका ये पोर्शन दिखाई देगा। जब मुझे ये पोर्शन दिखाई दे रहा है तो मैं इसका ये, इसका प्रक्षेप, इस पोर्शन का, इस पोर्शन का प्रक्षेप कहां बनाऊंगा, वीपी में बनाऊंगा, वीपी में बनाऊंगा। ध्यान देना, जब आप किसी वस्तु को फ्रंट से देखते हैं, जब आप किसी वस्तु को फ्रंट से देखते हैं तो उसका प्रक्षेप हमेशा वीपी में बनेगा। मैंने क्या बताया, जब आप किसी वस्तु को फ्रंट से देखते हैं, फ्रंट से देखते हैं तो उसका प्रक्षेप हमेशा वीपी में बनेगा। समझ गए मैंने क्या बताया, जब आप किसी वस्तु को फ्रंट से देखते हैं तो उसका प्रक्षेप, ये क्या है, प्रक्षेप है, प्रक्षेप है इस वस्तु का, इस वस्तु का प्रक्षेप है ये। प्रक्षेप को हम क्या बोलते हैं, प्रोजेक्शन, प्रोजेक्शन। प्रक्षेप को हम क्या बोलते हैं, प्रोजेक्शन। जब हम किसी वस्तु को फ्रंट से देखते हैं तो उसका प्रक्षेप हमेशा किसमें बनता है, वीपी में बनता है, हमेशा वीपी में बनता है। जब इस वस्तु का प्रक्षेप वीपी में बनेगा तो इसको हम क्या बोलेंगे, फ्रंट व्यू। क्या बोलेंगे, फ्रंट व्यू, सम्मुख दृश्य, या बोलेंगे हम इसको एलिवेशन, एलिवेशन। क्या बोलेंगे, एलिवेशन। ये आपको याद रखना है। जब हम किसी वस्तु को फ्रंट से देखते हैं तो उस वस्तु का प्रक्षेप वीपी में बनेगा हमेशा, और जब वो वीपी में बन जाएगा प्रक्षेप तो उसको फ्रंट व्यू या एलिवेशन बोलेंगे। यहां तक क्लियर। अब हम बात करते हैं ये, जब हम किसी वस्तु को टॉप से देखते हैं, टॉप से देखने पर आपको ये पोर्शन दिखाई दे रहा है, तो आप इसका प्रक्षेप कहां बना रहे हैं, एचपी में बना रहे हैं। तो अब क्या बात निकल के आती है, जब किसी वस्तु का आप टॉप से देखते हैं तो उसका प्रक्षेप हमेशा एचपी में बनता है। जब किसी वस्तु को आप टॉप से देखते हैं तो उसका प्रक्षेप हमेशा वीपी में बनता है। ये मेरी बात ध्यान देना, हमेशा वीपी में बनता है। तो आपने टॉप से देखा तो इसका प्रक्षेप वीपी में बना, और जब एचपी में बना। जब आप किसी वस्तु को टॉप से देखते हैं तो उसका प्रक्षेप किसमें बना? एचपी में बना। और जब वो एचपी में बना तो उसको हम बोलेंगे टॉप व्यू। क्या बोलेंगे? टॉप व्यू या प्लान। टॉप व्यू या प्लान बोलते हैं। क्या बताया मैंने? जब आप किसी वस्तु को फ्रंट से देखते हैं तो उस वस्तु का प्रक्षेप बनेगा वीपी में फ्रंट से देखने पर, और उसको हम बोलेंगे फ्रंट व्यू या एलिवेशन। और जब हम किसी वस्तु को टॉप से देखते हैं तो वो टॉप से देखने पर उसका जो प्रक्षेप बनेगा वो बनेगा एचपी में। एचपी में जब वो बनेगा तो उसको बोलेंगे टॉप व्यू या प्लान। और एलिवेशन के लेफ्ट या राइट साइड में बनता है आपका साइड व्यू, पार्श्व दृश्य। एलिवेशन के जो एलिवेशन है फ्रंट के एलिवेशन के लेफ्ट या राइट साइड में बनता है आपका क्या? साइड व्यू, यानी के साइड व्यू यानी कि पार्श्व दृश्य। अब हम बात करते हैं, ये हमारी हो गई बात इसकी। अब ये हमें दिखाई कैसे देगा? हमारा आपको फॉर्मूला पता है क्या? ये आपको फॉर्मूला पता है, वीपी ऊपर है वर्टिकल first angle projection में वीपी ऊपर है तो एचपी कहां चले जाएगा? नीचे। वीपी ऑलरेडी ऊपर है तो एचपी रोटेट होगा, नीचे चले जाएगा। अब आपका वीपी में क्या बनाएंगे आप? ये प्रोजेक्शन बनाएंगे, ये प्रक्षेप बनाएंगे। और एचपी में भी क्या प्रक्षेप बनाएंगे? ये प्रक्षेप बनाएंगे। ठीक है, अब जब ये वीपी में बना तो क्या हो जाएगा? ये एलिवेशन, एलिवेशन। और जब ये एचपी में बना तो ये क्या हो जाएगा? टॉप व्यू या प्लान, या इसको बोल सकते हैं हम फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू बोलेंगे। ठीक है, तो ये कंडीशन बनेगी आपकी फर्स्ट quadrant या first angle projection में। क्लियर? अब हम बात कर लेते हैं third angle projection की। Third angle projection की, third angle projection का मैं ये डायग्राम ले लेता हूं। Third angle projection में वीपी कहां है? नीचे है, तो क्या ऊपर जाएगा? एचपी ऊपर जाएगा। Third angle projection में वीपी क्या है? नीचे है रेफरेंस लाइन के, तो क्या ऊपर जाएगा? एचपी ऊपर जाएगा। ठीक, तो देखिए, देखिए यहां पर मैं थर्ड quadrant की हम बात करते हैं, थर्ड quadrant की हम यहां पर बात करते हैं, थर्ड quadrant. तो थर्ड quadrant आपको ऐसे दिखाई देगा, ये आपकी क्या है? रेफरेंस लाइन है, ये आपकी क्या है? रेफरेंस लाइन है। थर्ड quadrant में जब हमने किसी वस्तु को रखा, थर्ड quadrant में मैंने कोई वस्तु ऐसे रखी, कोई वस्तु मैंने ऐसे रख दी थर्ड quadrant में, ठीक है, थर्ड quadrant में मैंने वस्तु ऐसे रख दी, तो मैं फ्रंट से देखूंगा तो तब भी मैं राइट साइड से ही देखूंगा, फ्रंट से मैं देखूंगा तो तब भी मैं राइट साइड से देखूंगा। अब मैं इसको फ्रंट से देख रहा हूं। अब आप मत ही सोचना कि बीच में ये आ गया पोर्शन, तो ये एक पारदर्शी प्लेन है, ये वर्टिकल प्लेन, ये वर्टिकल प्लेन एक पारदर्शी प्लेन है और हॉरिजॉन्टल प्लेन भी एक पारदर्शी प्लेन है। जब आप इसको फ्रंट से देखते हैं तो आपको कौन सा पोर्शन दिखाई दे रहा है? ये पोर्शन दिखाई दे रहा है। और फ्रंट से देखने पर आप प्रक्षेप कहाँ बनाते हैं? वस्तु का प्रक्षेप कहाँ बनाते हैं? वीपी में बनाते हैं। फ्रंट से देखने पर आप वस्तु का प्रक्षेप कहाँ बनाते हैं? वीपी में बनाते हैं। ऐसे ही जब आप किसी वस्तु को टॉप से देखेंगे, कहां से देख रहा हूं मैं? टॉप से देख रहा हूं। जब मैं इसको टॉप से देख रहा हूं तो मुझे ये पोर्शन दिखाई दे रहा है, और टॉप से देखने पर वस्तु का प्रक्षेप किसमें बनता है? एचपी में। चाहे एचपी जहां पर भी होगा वहीं पर ही बनेगा। एचपी में बनता है तो एचपी में इसका प्रक्षेप ये बना, तो इसको हम क्या बोलेंगे? टॉप व्यू या प्लान। ऐसे ही जब हम वस्तु को फ्रंट से देख रहे थे तो इसका प्रक्षेप हमारा वीपी में बना, तो हमने इसको क्या बोला? फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू या एलिवेशन। एलिवेशन। और एलिवेशन के यानी कि फ्रंट व्यू के लेफ्ट या राइट साइड में क्या बनेगा? साइड व्यू बनेगा। ठीक है, अब इसका डायग्राम कैसे बनेगा देखिए। वीपी कहाँ है? नीचे। वीपी नीचे है तो एचपी ऊपर जाएगा ऑलरेडी रेफरेंस लाइन के एचपी। अब वीपी में क्या बन रहा है आपका? ये प्रक्षेप बन रहा है। और एचपी में क्या बन रहा है आपका प्रक्षेप? ये प्रक्षेप बन रहा है। जब वीपी में ये प्रक्षेप बना तो इसको हमने क्या बोला? एलिवेशन या फ्रंट व्यू। और जब एचपी में बना, जब एचपी में बना तो हमने इसको क्या बोला? टॉप व्यू या प्लान। ठीक है, और एच वीपी के लेफ्ट या राइट साइड में क्या बन जाएगा? क्या बन जाएगा आपका? साइड व्यू, पार्श्व दृश्य। तो कुछ चीजें ये थी जो आपको समझनी थी, जो आपको समझनी थी और अच्छे तरीके से समझनी है। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार वीडियो को देखिए, सारी चीजें सही तरीके से समझिए, फिर उसके बाद हम आपको स्टेप बाय स्टेप लेकर चलेंगे, क्योंकि आपको यहां समझना ये जरूरी था, इसी के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। और आपको ये भी पता होना चाहिए था कि हमेशा वीपी में एलिवेशन यानी कि फ्रंट व्यू बनता है और हमेशा एचपी में प्लान यानी कि टॉप व्यू बनता है, और साइड व्यू हमेशा फ्रंट व्यू एलिवेशन के लेफ्ट या राइट साइड में बनता है। ठीक है, तो ये चीजें थी कुछ जो हमें आपको बतानी थी quadrant से रिलेटेड, चतुर्थांश, चार चतुर्थांश से रिलेटेड। ठीक है, अब हम आपको लेक्चर में लेके चलेंगे, आपको कोई एक ब्लॉक यानी कि कोई एक वस्तु देंगे और उस वस्तु आइसोमेट्रिक व्यू को हम orthographic projection में चेंज कर कर आपको बताएंगे कि प्लान कैसे बनेगा, उसका एलिवेशन कैसे बनेगा और उसका साइड व्यू कैसे बनेगा। स्टेप बाय स्टेप ऐसे चलेंगे, जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आ चुके हैं वो भी हम यहाँ पर कवर करेंगे। ठीक है, तो चलिए अब हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अभी के लिए थैंक यू।